संगीता वीश्वरूप चैनल पर आपका स्वागत है हम अकसर चिप्स वैफर्स नाचो के पैकेट्स बचार से लाते हैं फोडते हैं और एंजाय करते हैं पर इन सबका एक पर्मनेंट फ्लेवर होता है जो कई बार हम खाखा कर बोर भी हो जाते हैं इसलिए मैंने एक अथांटिक रेसिपी चौरा फरी की जो एक तम यूनिक टेस्ट है आपके साथ शेयर की है यूट्यूब पर मैंने अप्लोड की है आपको बहुत पसंद आये बहुत अच्छा सब का रिस्पोंस विला है आज हम इसी का एक अलग वर्जन टमेटो चीजी चौरा फरी हम बनाएंगे चीज और टमाटर का फ्लेवर सभी को बहुत पसंद होता है और यह रेसिपी हम अपने घर के ही बहुत कम इंग्रेडियंस से और बहुत आसानी से फटाफट घर पर बना सकते हैं तो आएए अब हम इसके इंग्रेडियंस देखते हैं इंग्रेडियंस देखने से पहले फ्रेंड्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मुझे मेरे चैनल संगीता विश्वरूप पर जरूर सब्सक्राइब कीजिए और जी हां बेल आइकॉन दबाना बूल मत जा जाएगी टैंगी चीजी टमेटो चावरा फली बनारे के लिए हमें चाहिए काली मिरच का पाउडर एक चीज क्यूद नमक त्रीफोर कप मेंने बारिक रवा लिया है सूजी रवा ए थी मोटा है तो इसको मैंने मैज एक चंदी से छांग दिया है तो इसको मैंने मैजे की तो फ्लेवर देने के लिए मैंने लाल विंज पाउडर, चाथ मसाला और काला लॉइंच नमकले जो के ओपिछनल है वैसे इसका अछा चीज़ी और टेंगी बने गाई मेलाई के लिए सब्सक्राइबूरू हमें सबसे पहले रवा लेना है उसमें हमें माधा मिल आप सूजी और मेंसमें करने के बाद अब इसमें डालेंगे और पाउडर हाःफ ट्枊 स्पून हमने और कोई बहुत् भी और स्पाइचिसुस अब लेना है पहले नमक फ़ुत में पाउडर माविट करने के रहा है अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच हम इसमें तेल का मोयन देंगे पहले में दो चम्मच डाल दी हूँ अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा मोयन और इसमें डाल देते हैं हाफ चमच और इस तरह से इसको मौयें डाल के अच्छी तरह मीक्स कर लेंगे तेल को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है एकदम क्रंबर टेश्चर आजाता है अच्छी तरह दो solarane से हमारी चौणा फरीठों एकदम कृस्पी बनेगी और अब हम इसमें चीज़ ग्रेट कर लेते हैं, अब हमने चीज़ कर लिया इसको भी हाथ से मीक्स कर लेते हैं. मीक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमैटो केचप, तम्यमटो केचप से ही शुछी हमें कठ्था ढूंतन यह किधा करंचे, अल्मुस्ट दो से तीन टेबल स्पून टमेटो केचप हमें चाहिए पहले हम दो टेबल स्पून डाल लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं जितना कड़क होगा उतनी क्रिस्पी बनेगी हमारी चवराफली उस अंदाज से में लेकर और इसको दो गूतना है थोड़ा सा और में ले पूर्दे के होगी आप बजार का भी ले सकते हैं और घर का बना हुआ भी है सकते हैं याल्मुस्ट तीन चम्मच में इसमें टमेटो केचप डाला है और डो उंठ लिया है अब हम इसको खोड़ा सा रेस्ट दे देते हैं जिससे की रवा अच्छी तरह फूल जाएगा पां हम इसको पत्ला बेलना है अ कि हम चाय थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं इसको तेल लगा कर हम इसको बेल लेंगा पत्ला एकदम कड़क दोग मूथा है इसलिए किनारी से फटेगा कोई बात ने उसको हम बाद में एड़्यस कर लेंगे अच्छी तरह चूरी से हम कट करके और हमें स्टिक्स बनानी है तो इस तरह से किनारी फटती है तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको हमें पतला बेलना है इतना पतला बोलेंगे उतनी हमारी स्टिक्स अच्छी क्रिस्पी होगी यदि हम मोटा बेलेंगे तो वो फी पूरी की तरह नरम हो जाती है इसको एकदम पतला बेल लिया है इसमें केचप इसवजे से थोड़ा सा चिपकता है पर फिर भी आसानी से बहुत आसानी से बेला पतला बेल लिया है अब जो इसके ही साइट से इसको हम इवन कर लेते हैं इस तरह से कट कर देंगे और साइट साथा देंगे थोड़ा सा हम इसको इवन शेप दे देते हैं अब हम इसकी लंबी लंबली पतली स्टिक्स कट करेंगे चवरा फरी बनानी है इस साइज में हम इसको कट कर लेंगे कट करने के बाद हम एक एक चवरा फरी उठा कर इस तरह प्लेट में रख लेंगे कि यह मैंने चवरा फरी कट करके रख दिया अब इसको गरम टेल में फ्राइ करेंगे तलने के लिए और इसको ईथिम्याज कर दीये एक दम दम और में तलना है जिसरी एक क्रिश्पी बने गींगि, इस तरह से एक एक क्रिस्पी हो गई है को अम्नठी जड़ी घ॥ा घैलाखना लें हमिने बर्च टल लेति हूँ अब हम गरम गर्म चांत मसालå काला नमख प्रमियर जिसे कहते हैं और नाण मिच्द पॉल्डर में फ्रिंकल कर रह 이상 है यह optional है इसको extra tangy flavor देने के लिए मैंने इस प्रिंकल किया है आप चाहे तो वैसे ही ले सकते हैं चीज और टमाटर का prominent flavor इसमें ही अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे यह हमारी चीजी टमेटो चौरा फली रेडी है आपको यह मेरी टेंगी चीजी टमेटो चौरा फली की रेजी भी पसंद आई हो तो आप इसे अपने फ्रेंड्स की साथ भी चलूर शेयर कीजी